गुड इवनिंग क्लास। हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में प्रॉफिट एंड लॉस से रिलेटेड काफ़ी कुछ अच्छे अच्छे क्वेश्चंस करे थे, ठीक है। अब हम लोग इस क्लास में थोड़ा सा डिस्काउंट की कंसेप्ट के बारे में हम लोग पढ़ लेते हैं कि डिस्काउंट होता क्या है, मार्क्ड प्राइस क्या होती है और इसका हम कहाँ यूज़ होता है, ठीक है, इसके बारे में हम पढ़ लेते हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं डिस्काउंट के बारे में, ठीक है ना। तो डिस्काउंट के कंसेप्ट के बारे में पढ़ने से पहले हम लोग आते हैं मार्क्ड प्राइस के ऊपर कि what is a marked price. क्या होता है, हम लोग जनरली शॉपकीपर्स की बात करते हैं कि शॉपकीपर्स ने जो है, एक मैंने आपको पिछले कुछ लेक्चर्स में समझाया था कि भाई एक शॉपकीपर जो है वो पहले किसी होलसेलर के पास जाता है, उससे सामान लेता है, ठीक है ना, और फिर वो हमें आगे फर्दर सेल करता है। तो उसमें उसका बेसिकली या तो प्रॉफिट हो रहा है या फिर लॉस हो रहा है, ठीक है ना। लेकिन अगर हम दूसरे सिस्टम पे आएँ जहाँ पर हम लोग बात करते हैं मॉल्स के सिस्टम की, मॉल्स वगैरह होते हैं जहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं, मॉल्स में आपने देखा होगा कि फ्रॉम लाइक आपके क्लोथ से लेकर के आपके डे टू डेली वेयर के जितने भी प्रोडक्ट्स होते हैं आजकल सब मॉल में मिलने लगे, तो वहाँ पर भी हम लोग क्या करते हैं, इस सेलिंग प्राइस या ये जो कॉस्ट प्राइस होता है उसका हम क्या करते हैं, कंसेप्ट लगाते हैं। या फिर आप किसी भी दुकानदार के पास जाएँ जो क्लोथ्स की सेलिंग करता हो, ठीक है ना, ऐसी बहुत सारी शॉप्स हैं, ठीक है, जो क्लोथ्स की सेलिंग करती है, तो उसमें भी आप नोटिस करना कि ऐसे इतने सारी चीज़ें होंगी जिनके अंदर मार्क्ड प्राइस आएगी, जिनके अंदर सेलिंग प्राइस आएगी, भाई उनका भी फ़ायदा होगा और उनका भी नुकसान होगा, ठीक है ना। तो देखो उस केस में क्या होता है, सबसे पहले जैसे आ, मैं आपको एक कंसेप्ट के बारे में बताती हूँ। जैसे एक शॉपकीपर है, उसके पास पाँच सौ रुपये की उसने एक टी शर्ट ली, ठीक है ना, वो कहीं से ख़रीद के लाया, उसको वो टी शर्ट जो है सारे ओवरहेड चार्जेस वगैरह जो भी थे, ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस और सारे सेल्स सेल्स टैक्स वगैरह लगा करके उसने पाँच सौ रुपये पे उसको मिल गई, ठीक है ना। मतलब उसको उसको पाँच सौ रुपये में उसका खर्चा हुआ, पाँच सौ रुपये की उसको वो शर्ट पड़ी। तो अगर वो उसको फाइव फिफ्टी में बेचेगा तो उसका फिफ्टी रुपीज़ का प्रॉफिट है, और अगर उसको वो फोर हंड्रेड में बेचेगा तो उसको हंड्रेड रुपीज़ का लॉस है, ठीक है ना। एक तो ये कंसेप्ट होता है। दूसरा कंसेप्ट देखो हम इस तरीके से समझेंगे कि कई बार क्या होता है कि यहाँ से शुरुआत होती है डिस्काउंट की, ठीक है ना। अच्छा, आप मॉल्स में जाते होंगे, मॉल्स में क्या होता है कि आपके पास कोई भी जो आप, जैसे फॉर एग्जांपल मेरे को एक शर्ट पसंद आई, ठीक है ना, या मेरे को एक जीन्स पसंद आई, तो वो जो शर्ट होगी या वो जो जीन्स होगी, ठीक है ना, उसके अंदर एक फिक्स प्राइस होगी। भाई उस आप उसकी टैग देखेंगे, उसके टैग को अगर आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि उसमें एक प्राइस लिखी हुई है बारकोड के ऊपर। वो जो प्राइस होती है उसको हम क्या बोलते हैं, मार्क्ड प्राइस, ठीक है ना। तो यहाँ से कंसेप्ट आता है मार्क्ड प्राइस का। तो मार्क्ड प्राइस क्या होती है कि वो जो भी हमारे पास जो भी आ, जो भी कमोडिटी होती है, जो भी आइटम होता है, उसके ऊपर एक फिक्स प्राइस लिखी हुई होती है, ठीक है ना। उस फिक्स प्राइस को हम क्या बोलते हैं, मार्क्ड प्राइस, और इसको हम एमपी से डिनोट करते हैं, ठीक है ना। अब कई बार क्या होता है कि अपने ही जो प्रोडक्ट है उसको जल्दी सेल करने के लिए, ठीक है ना, या फिर आ, कई बार क्या होता है स्टॉक्स ओवरलोड हो जाते हैं। जैसे आपने देखा होगा सर्दियों में क्या होता है, सर्दियाँ जैसे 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 सर्दियों में तो क्या है बहुत सारे लोग वुलन्स खरीदेंगे, लेकिन जब गर्मियों का सीज़न धीरे धीरे आने लग जाता है, सर्दियाँ जाने लग जाती हैं, तो there is usually a thing that occurs, a situation that occurs where people wear less woolens, ठीक है ना, and then they will ultimately stop buying the woollen clothes, ठीक है। तो उस केस में क्या होता है कि कई कई ऐसी रिटेलर्स होते हैं, कई कई ऐसी दुकानें होती हैं, कई कई ऐसे मॉल्स होते हैं जहाँ पर क्या होता है कि ये uh, इन पाइल्स पाइल्स के अंदर हमारे पास ये सारे क्लोथ्स भरे हुए होते हैं और हमें उनका उनका हम ये देखना चाहते हैं कि भाई ये अगले साल बिके नहीं बिके, अगले साल ये फैशन में आए नहीं आए, तो उससे पहले ही हम क्या करें, इनको सेल आउट कर दें, ठीक है ना। तो उसको सेल आउट करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, उसको डिस्काउंट पे बेच देते हैं, मतलब कम प्राइस पे, ठीक है ना। और डिस्काउंट समझते हैं तो you you yourself know कि एक डिस्काउंट का जब नाम आता है तो लाइक uh, सबके ही चेहरे जो होते हैं वो एकदम बहुत जिस सबके चेहरों पे एक बहुत बड़ी स्माइल आ जाती है कि इस स्टोर पे डिस्काउंट चल रहा है, let's go over there. Specially girls, उनको तो वैसे भी डिस्काउंट अच्छा लगता है किसी भी चीज़ पे, uh, क्योंकि उनको ही ख़रीदने का ज़्यादा शौक रहता है। तो ये जो डिस्काउंट है ये वहीं से आया है कि क्या होता है कि अपनी चीज़ों को जल्दी बेचने के लिए, ठीक है ना, ताकि वो अगले साल हमें पता नहीं कि फैशन में हो नहीं हो, तो हम उनको क्या है पर्टिकुलर कम प्राइस पे बेचते हैं, तो वो क्या हो जाता है, वो डिस्काउंट हो जाता है, ठीक है। अच्छा, अब होता क्या है कि जो डिस्काउंट का जो कंसेप्ट होता है इसमें ओवरऑल वो जो रिटेलर होता है उसको तो नुकसान होगा ही, लेकिन उसके पास और चारा भी क्या है, उसके पास और सिचुएशन वो करे भी क्या, उसके पास कोई ऑप्शन ही नहीं है, उसको बेचना ही पड़ेगा। अदरवाइज क्या होगा, उसको वो उन उनको अगर उन वुलन क्लोथ्स को अपने पास रखेगा तो उसको एक गोडाउन खरीदना पड़ेगा और उस गोडाउन की कॉस्ट अलग से लगेगी। इससे अच्छा वही प्रेफर करते हैं कि कम पैसों में बिक जाए लेकिन स्टॉक तो मेरा क्लियर हो जाए, ठीक है ना। तो कई आप मॉल वगैरह में देखते हैं डिस्काउंट सेल चलती है, क्लियरेंस सेल चलती है, तो वो इसकी ही चलती है। इनफैक्ट ऑनलाइन भी क्लियरेंस सेल चलती है, तो वो इन सब चीज़ों के से ही रिलेटेड चलती है। तो डिस्काउंट की अगर मैं बात करती हूँ तो डिस्काउंट कब निकलते हैं, जब मैंने डिस्काउंट की बात करी, ठीक है ना, तो मैंने किसी भी चीज़ को उसकी मार्क्ड प्राइस से कम प्राइस पे मैंने सेल किया। भाई किसी भी कमोडिटी की, आज एक जीन्स थी, जीन्स जीन्स आपके हज़ार रुपये की थी और आपने उसको लाइक सेवन हंड्रेड में सेल कर दिया, तो आपको डिस्काउंट कितने का मिला कस्टमर को? कस्टमर को डिस्काउंट तो थ्री हंड्रेड रुपीज़ का ही मिला ना, थाउजेंड माइनस सेवन हंड्रेड। तो डिस्काउंट जो होता है वो marked price minus selling price इससे निकलता है। ये चीज़ क्लियर हुई। अच्छा, दूसरी चीज़ हम अगर बात करते हैं डिस्काउंट परसेंट की, ठीक है ना, तो डिस्काउंट परसेंट हमेशा क्या होता है, मार्क्ड प्राइस से निकाला जाता है, क्योंकि जैसे हम अल्टीमेटली यहाँ पर बात करते हैं कॉस्ट प्राइस की किसी भी प्रोडक्ट की, वैसे ही हम अगर किसी भी मॉल के अंदर जाएंगे तो कि उसमें जो भी उसका ओनर होगा, अगर उसने उस पर यह बोला है कि भाई इसमें आप तो इसमें डिस्काउंट कर दीजिए, तो उसको फ़ायदा या नुकसान होगा वो डिपेंड करेगा उसकी मार्क्ड प्राइस पे, क्योंकि उसकी ओरिजिनल प्राइस क्या थी। तो डिस्काउंट परसेंट जो होती है वो हमेशा क्या होती है, हमेशा मार्क्ड प्राइस से इवेल्युएट होती है। तो discount percent is equal to discount upon marked price multiply by hundred, ठीक है। अब देखो डिस्काउंट माइनस मार्क्ड प्राइस, तो marked price minus selling price upon marked price multiply by hundred, तो ये क्या हो जाएगी, डिस्काउंट परसेंट की डेफिनेशन आपको मिल जाएगी। क्लियर हुई ये चीज़ आपको, ठीक है। ये चीज़ आप कंसेप्ट देख लो। इसके अलावा एक फॉर्मूला जो होता है वो और आता है, वो फॉर्मूला ये होता है कि आपका मार्क्ड प्राइस जो होता है वो इक्वल होता है hundred upon hundred minus discount percent multiply by S P. मतलब आप बस ये मान लो कि your cost price has become your marked price now and discount है तो कम पैसों पे ही बिका होगा, hundred upon hundred minus discount, discount percent multiply by selling price, ठीक है। तो हमारे पास कुछ कुछ बेसिक बेसिक फॉर्मूले हो गए। पहला तो ये हो गया, दूसरा हमारे पास फॉर्मूला ये हो गया और तीसरा हमारे पास क्या है फॉर्मूला ये हो गया, ठीक है। अच्छा, उसके अलावा एक हमारे पास एक और फॉर्मूला आता है, वो फॉर्मूला इस चीज़ का आता है कि अगर हमको ये बोला जाए कि हमने किसी भी मॉल के अंदर फर्स्ट डे पर तो टेन परसेंट डिस्काउंट दिया, सेकेंड डे पे हमने ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट दिया, तो हमको एक ऐसा इक्विवेलेंट वैल्यू निकालनी है एक ही डिस्काउंट की जो वो इन दोनों डिस्काउंट के इक्विवेलेंट हो, ठीक है ना। भाई हमने किसी भी मॉल के अंदर पहले दिन तो दस परसेंट का डिस्काउंट हो गया, दूसरे दिन बीस परसेंट का डिस्काउंट हो गया। अब मेरे को बताना है कि यार ऐसा एक इक्विवेलेंट डिस्काउंट बताओ जो इन दोनों के बराबर हो, ठीक है ना। तो उस केस में हम क्या करते हैं, अगर मेरे को पता है कि एक्स परसेंट और वाई परसेंट क्या है, सक्सेसिव डिस्काउंट परसेंट है, सक्सेसिव डिस्काउंट मुझे मिले तो X plus Y minus X, minus X into Y upon hundred, ये परसेंट अगर मैं निकालूँगी तो मुझे क्या मिल जाएगा, इक्विवेलेंट डिस्काउंट परसेंट। क्लियर हुई ये चीज़ आप लोगों को? अब आप इसको क्या कर सकते हैं, ये परसेंट लग जाएगी, ठीक है ना। इस चीज़ को मैं वापस रिवाइज करवा देती हूँ एक बार, है ना। मार्क्ड प्राइस क्या होती है, किसी भी मॉल के अंदर जो कमोडिटीज़ होती है उनकी एक पर्टिकुलर प्राइस होती है, वो मार्क्ड प्राइस होती है, ठीक है ना। दूसरा, पहला आता है डिस्काउंट। डिस्काउंट क्या होता है, अपने किसी भी भाई ओवर स्टॉक नहीं हो हमारे पास, जो भी स्टॉक्स है वो जल्दी क्लियर हो जाए, उनको क्लियर करने के लिए हम क्या करते हैं, डिस्काउंट देते हैं। डिस्काउंट क्या होता है, marked price minus selling price. Selling price क्यों माइनस होती है और मार्क्ड प्राइस क्यों बड़ी होती है, क्योंकि आपने उसको कम पैसों पे सेल किया है। Then the second point is discount percent. Discount percent हमेशा मार्क्ड प्राइस से निकाली जाती है। Discount percent is equal to discount upon marked price multiply by hundred.
या फिर DISCOUNT का फॉर्मूला लगा दो, marked price minus selling price upon selling price multiply by 100। Then the third formula is, अगर आपको मार्क्ड प्राइस निकालनी है तो आप, और अगर आपको DISCOUNT परसेंट दे रखी है और सेलिंग प्राइस भी दे रखी है तो फॉर्मूला क्या लगेगा, marked price is equal to 100 upon 100 minus DISCOUNT percent multiply by selling price. And then the last, uh, formula is X percent and Y percent अगर आप सक्सेसिव डिस्काउंट्स हैं तो वो एक इक्विवेलेंट DISCOUNT के इक्वल होंगे, which is X plus Y minus X into Y upon 100%। Clear हुई ये चीज़ आपको, ठीक है ना। अब आप इन फॉर्मूले को नोट डाउन कर लेना, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इससे रिलेटेड कुछ अच्छे से क्वेश्चंस कर लेंगे, ठीक है। आप आई होप आपने फॉर्मूला नोट डाउन कर लिया होगा अब तक। अब हम इसके, इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं, तीन चार। अब देखो, सबसे पहला है, ठीक है ना, a radio is marked for rupees thousand and Diwali festival the DISCOUNT of 10% was given, you have to find the selling price. क्या हुआ है कि हमारे पास मार्क्ड प्राइस जो है किसी भी रेडियो की, ठीक है ना, इट वाज रुपीज़ थाउजेंड, ठीक है। According to the Diwali the DISCOUNT was given, ठीक है ना, and the DISCOUNT was of rupees sorry of 10%, then you have to find the selling price, ठीक है ना। देखो बहुत बेसिक क्वेश्चन है, बहुत इजी क्वेश्चन है। सबसे पहले हम बेसिक क्वेश्चन से ही चालू करेंगे। रेडियो की मार्क्ड प्राइस थाउजेंड रुपीज़ थी, उसको DISCOUNT मिला 10% का। इसका मतलब कि मैं ये बात करती हूँ, पहले मैं 10% ऑफ 100 निकालती हूँ, 10% ऑफ 1000 निकालती हूँ, ठीक है ना। तो 10% मतलब 10 अपॉन 100 मल्टीप्लाई बाय 1000, तो उस केस में ये कितना आ जाएगा, 100, मतलब कि हन-, 10% ऑफ 1000 इज 100 रुपीज़, ठीक है ना। अब आपने क्या किया, DISCOUNT क्या होता है, इसका मतलब कि आपको DISCOUNT कितने का मिला, DISCOUNT आपको मिला रुपीज़ 100 का, ठीक है ना। अब फॉर्मूला क्या होता है, DISCOUNT is equal to marked price minus selling price. DISCOUNT है आपके पास 100 रुपये का, मार्क्ड प्राइस आपकी क्या थी, 1000 रुपये की थी। अब आपको सेलिंग प्राइस निकालनी थी, तो अब आपको तो आता ही है algebra, selling price will be equal to 1000 minus 100 which will be equal to 900। तो मतलब कि आपने उस जो, जो भी था वो, अ, टीवी था उसको आपने 900 रुपये में बेचा, तब जाके आपने उसको 10% DISCOUNT पे क्या किया, सेल आउट किया। क्लियर हुआ ये, ये एग्जाम्पल आपको, ठीक है ना। अ, अब हम क्या करेंगे, दूसरा एग्जाम्पल कर लेते हैं इसमें, ठीक है।
सेकेंड एग्जाम्पल है single discount of two successive discounts of 20 and 10%। Two successive discounts of 20% and 10%, ठीक है ना, उसका एक सिंगल DISCOUNT निकालना है। इसके लिए तो जो फॉर्मूला था बहुत बेसिक वही वाला फॉर्मूला रखना है, आपको कुछ नहीं करना। X कितना हो जाएगा 20% एंड Y कितना हो जाएगा 10%। तो x प्लस y मतलब 20 plus 10 minus x into y। अब इसके अंदर x इंटू वाई कितना हो जाएगा 20 मल्टीप्लाई बाय 10 डिवाइडेड बाय 100। आप इस परसेंटेज को सॉल्व करो, आपका अपने आप आंसर आएगा। हम करके देखते हैं, 30 माइनस ये कितना हो जाएगा 2 परसेंट का साइन मतलब 28%। Two successive discounts of 20% and 10% is equal to a single discount of 28%. Clear हुई ये चीज़ आपको? ये जो क्वेश्चन है ये बहुत ही इजी था और ये डायरेक्ट हमने फॉर्मूला इसमें यूज़ किया। अब हम लोग इसका एक थर्ड क्वेश्चन और कर लेते हैं। थर्ड क्वेश्चन ये है कि a single discount equivalent to successive discount of 25, 20 and 10%, ठीक है ना। अब देखो ये वाला आपने लिख लिया होगा। अब इसमें क्या है, थ्री सक्सेसिव DISCOUNT है बेटा, ठीक है ना। अब देखो थ्री सक्सेसिव DISCOUNTS है तो सबसे पहला कौन सा है 25%, 20% एंड 10%। अब देखो इसको, अ, हमको तीन सक्सेसिव DISCOUNTS, अ, जो है निकालने का फॉर्मूला तो मैंने आपको बताया ही नहीं था, जब थ्री सक्सेसिव DISCOUNTS हो, वन सक्सेसिव DISCOUNT पे मैंने बताया हुआ है। तो देखो इसको सॉल्व करने का तरीका होता है, पहले हम पेयरिंग कर लेते हैं। पहले हम ये देखते हैं कि 25 और 20 जो दो सक्सेसिव DISCOUNTS है इसके इक्विवेलेंट DISCOUNT क्या आता है, फिर वो जो पर्टिकुलर DISCOUNT है उसको 10 के साथ, अ, उसको और 10 को हम एक साथ सक्सेसिव DISCOUNT मानेंगे and then we will find the single discount, ठीक है ना। अब देखो सबसे पहले आपको x को क्या मानना है, 25% मानना है और y को क्या मानना है, आपको 20% मानना है, ठीक है ना। तो x प्लस वाई मतलब कि 25 plus 20 minus 25 into 20 upon 100। तो पहले तो आपने इससे रिलेटेड DISCOUNT परसेंट निकाल लिया, कितना आ जाएगा ये, ये 45 आ जाएगा और ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 40%। मतलब कि अगर आपने एक जगह 25 का DISCOUNT दिया और एक जगह 20 का DISCOUNT दिया है तो वो इक्वलेंट, इक्विवेलेंट DISCOUNT होगा सिंगल DISCOUNT ऑफ 40%। दूसरा देखते हैं, दूसरा क्या है, अब आपने एक्स को क्या मान लिया, 40% मान लिया, और वाई को क्या मान लिया, 10% मान लिया। तो इस केस में अगर आपको इक्विवेलेंट डिस्काउंट फाइंड करना हो तो 40 plus 10 minus 40 multiply by 10 upon 100, इसका परसेंट निकाल लो, ये कितना आ जाएगा 50 माइनस ये कट जाएगा 4, कितना आ जाएगा 46%। ये चीज़ क्लियर हुई आपको? तो ये डिस्काउंट से रिलेटेड क्वेश्चन हो गया है भाई, हमने 2 सक्सेसिव वाला कर लिया, अब 3 सक्सेसिव वाला कर लिया, ठीक है ना। एक ये वाला क्वेश्चन है, ठीक है। अच्छा ये देख लो आप, ठीक है। और इसके अलावा हम एक क्वेश्चन और कर लेते हैं। वो जो क्वेश्चन है ना उसके अंदर क्या होगा कि पहले आप ये देख ले, पहले आप ये देख लें, उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, वो एक लास्ट वाला वो वाला क्वेश्चन जो है उसका उस टाइप का भी मैं क्वेश्चन करवा देती हूँ ताकि अपने सारे क्वेश्चंस क्लियर हो जाए। आने वाले लेक्चर्स में हम लोग एक मॉड्यूल डिस्कशन और डीपीपी डिस्कशन जब करेंगे तो मैं क्या करूँगी कि आपके पास जो प्रॉफिट एंड लॉस के काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस हैं, मतलब जो मैंने क्वेश्चंस ऑलरेडी लेक्चर्स में डिस्कस करवा दिए वो नहीं, क्योंकि वो तो बेसिक क्वेश्चंस थे। अब हम क्या करेंगे कि जब हम मॉड्यूल में, अ, मॉड्यूल के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे तो काफ़ी अच्छे लेवल के हैं वो, उसमें कॉम्पिटिटिव लेवल के भी है, तो हम अच्छे अच्छे क्वेश्चन उठाएँगे जो काफ़ी मतलब हमें लगेगा कि यार ये करने में थोड़ा टफ है, ठीक है ना। तो वो क्वेश्चंस मैं लेके आऊँगी और फिर वो अपन करेंगे। अच्छा, एक क्वेश्चन जो है, अ, वो इस फॉर्मूले पे बेस्ड है कि marked price is equal to 100 upon 100 minus discount percent multiply by selling price, ठीक है ना। तो कुछ कुछ क्वेश्चंस में आपको कभी-कभी क्या करेंगे, आपको मार्क्ड प्राइस दे देंगे। जैसे फॉर एग्जांपल मेरे को बोला marked price is rupees thousand, ठीक है ना, और डिस्काउंट परसेंट जो है ना वो 5% है, ठीक है ना, you have to find the SP. तो उस केस में आपको क्या करना पड़ेगा, आपको ये वाला फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। उस केस में आप मार्क्ड प्राइस क्या करोगे, 1000 करोगे upon hundred, hundred minus discount percent मतलब 95 मल्टीप्लाई बाय एसपी। अब आप एसपी निकालने के लिए क्या करोगे, 1000 मल्टीप्लाई बाय 95 डिवाइडेड बाय 100, उस केस में तो आपकी सेलिंग प्राइस आ जाएगी, ठीक है ना। भाई फॉर्मूला क्या था, marked price is equal to 100 upon 100 minus discount percent multiply by SP. आपको क्वेश्चन में मार्क्ड प्राइस दे दिया है, आपको डिस्काउंट परसेंट दे दिया है, आपसे सेलिंग प्राइस पूछा है, तो आपने क्या किया, ये वाले फॉर्मूले के अंदर सब कुछ जो भी था ना उसकी वैल्यूज डाल दी हैं, एंड then ultimately last में आपने सेलिंग प्राइस सॉल्व कर लिया है, ठीक है ना। एक तो इस टाइप का क्वेश्चन हो गया, ठीक है ना, ये फर्स्ट टाइप का क्वेश्चन है। देखो सेकेंड टाइप के क्वेश्चंस में क्या होगा बेटा, सेकेंड टाइप के क्वेश्चंस में आपको क्या दे दिया जाएगा, आपको सेलिंग प्राइस दे दी, दे दी जाएगी, मान लो 2700 दे दी, ठीक है ना, और आपका डिस्काउंट परसेंट कितना है, 3% है, ठीक है ना। और फिर आपसे ये बोला गया है कि आपको मार्क्ड प्राइस जाननी है, तो आप इसमें कौन सा फॉर्मूला लगाओगे, marked price is equal to Hundred upon hundred minus discount percent which is equal to ninety seven multiply by two thousand seven hundred. आप फॉर्मूला लगा दोगे, आपका डायरेक्टली क्या हो जाएगा, आंसर आ जाएगा। क्लियर हुआ? आई होप आपको ये लेक्चर अच्छे से क्लियर हुआ हो, जहाँ पर मैंने आपको डिस्काउंट के कंसेप्ट के बारे में बताना चाहा कि डिस्काउंट होता क्या है, ठीक है ना। आप एक बार वापस रिवीजन करिएगा अपने नोट्स का अगर आपने बनाए हैं तो, और, अ, ये जो, जो भी मैंने क्वेश्चंस करवाया आपको, आप इसको एक बार बिना देखे करना, और आई होप आपको ये लेक्चर समझ में आया हो, ठीक है। In the next lecture we will be discussing about, uh, more questions on discount and profit and loss. Thank you.